फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। आपके सामने यहाँ पे दो फूल दिखाई दे रहे हैं। जो फूल आपको अच्छा लग रहा है वो चुन लीजिए। इसे मैंने आज तोड़ा नहीं है क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे कमेंट करेंगे, मैम आपने तोड़ा क्यों? मैंने तोड़ा नहीं है, ये किसी ने मुझे गिफ्ट किया न्यू ईयर में, तो इसलिए मैंने यहाँ इनका इस्तेमाल किया है। आपके सामने यहाँ पे दो दिखाई दे रहे हैं, प्यारे प्यारे से फूल हैं। एक है लाल रंग का और एक है पीले रंग का। जो पीले रंग का फूल है उसका नाम मुझे नहीं याद आ रहा है, जो लाल रंग का उसे आप सब जानते हैं, वो है गुलाब। और बहुत प्यारा सा फूल है, ये देखिए कितना प्यारा सा फूल है ना, कितना खूबसूरत सा लगता है देखने में ये। पता नहीं क्या नाम है, नाम मुझे नहीं पता। अगर आपको पता है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे भी बता दीजिएगा कि क्या नाम है। तो नाम मुझे याद नहीं आ रहा है और सही सच माने तो मुझे पता भी नहीं है कि इसका नाम क्या है। वैसे शायद, चलिए ये टॉपिक नहीं है हमारा। तो हमारा टॉपिक है आज पूरे साल के लिए आपको यहाँ से संदेश मिलेगा जो कि साईं बाबा के कार्ड्स के जरिए हम देखेंगे। आपको कोई एक फूल चुन लेना है आज की रीडिंग के लिए, उसके बाद हम बहुत सारे कार्ड देखेंगे और फिर आपको बताएंगे कि पूरे साल आपको कैसे ध्यान रखना है, किन बातों का, और कैसी विचारधारा अपने अंदर बनानी है, उस हिसाब से जीवन को देखना है। और फिर आप देखिएगा आप अपने लक्ष्य तक कितना जल्दी पहुंच जाते हैं। तो बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है। आंखें भी बंद कीजिए और जो भी कुछ आप चाहते हैं इस साल से उसको अपने मन में सोचिए, उसके बाद आप प्रार्थना कीजिए, फिर जो फूल आपको सही लग रहा है वो फूल चुन लीजिए। उसके बाद हम आपकी रीडिंग को देखेंगे जो कि एक वीडियो में होगी। मतलब मैं वो सारे कार्ड्स आपको देख रख दूंगी, आप देख लीजिएगा। फिर हर एक कार्ड को मैं पढ़ के बताऊंगी। आपने इस तरह का वीडियो बहुत सारा देखा होगा, रिकॉर्डिंग प्रॉपर नहीं हो पा रही है, उसकी बहुत वजह कई सारी हैं जो कि हम अगले वीडियो में शेयर करेंगे। और आप देख रहे होंगे कि मेरे जो वीडियो हैं वो भी प्रॉपर आपको नहीं मिल पा रहे हैं, उसके लिए मुझे दुख है, ठीक है। और क्या कर सकते हैं, समय आने पे मैं आपको शेयर करूंगी ऐसी कौन सी वजह है जिसकी वजह से मैं वीडियो को सही से रिकॉर्ड नहीं कर पा रही हूँ। आज का वीडियो ज़रूरी है इसलिए मैं आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ कि अभी साल का कुछ ही दिन बीता है, यानी आज कितनी तारीख है, आज चार तारीख है जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रही हूँ। तो आपके सामने यहाँ पे दो फूल हैं और बहुत ही खूबसूरत से फूल हैं। आपका पूरा साल खूबसूरत सा हो, इसी उम्मीद के साथ आज इस रीडिंग को हम करेंगे, स्टार्ट करेंगे। पहला फूल जो है कि गुलाब का है और दूसरे फूल का रीडिंग उसके बाद होगा। वीडियो का जो क्लिप होगा मैं इसमें ऐड करूंगी। अभी हम रीडिंग कर रहे हैं, उसके बाद मुझे जो भी पता चलेगा वो उसकी जो वीडियो होगी मैं इसमें ऐड करूंगी, जो कि लाइव नहीं होगी, वो एक रिकॉर्ड होगी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं जिन लोगों ने भी पहला नंबर का फूल चुना है उनके रीडिंग में हमें क्या पता चलता है। उसके बाद हम देखेंगे दूसरे नंबर के फूल में।
तो आइए देखते हैं जिन लोगों ने भी पहले नंबर का फूल यानी कि गुलाब को चुना था अपने आज की रीडिंग के लिए, जो हमें पता चला है आपके लिए क्या संदेश है 2021 के लिए, कैसे आपको अपने पूरे साल किस उद्देश्य के साथ, कैसी विचारधारा के साथ आगे बढ़ना है, वो मुझे यहाँ देखने को मिली। तो पहला जो कार्ड आपके लिए आया था वो था पीड़ा। तो कहीं ना कहीं ऐसा मुझे लग रहा है कि जिन लोगों ने भी पहले नंबर का कार्ड को चुना यानी गुलाब को चुना, बहुत ज़्यादा परेशानी में रहें अब तक, और आपको भी ये महसूस होता है कि जीवन में आपने कितना दुख देखा है। आपके लिए संदेश है, पीड़ा से गुजर कर ही महानतम आत्माएं अधिक उन्नत होती हैं। यानी जो भी कुछ हुआ आपके जीवन में अब तक, जो भी कुछ हुआ, जो भी कुछ आपने देखा, जितना भी दर्द आपने सहा, आपको समझाने के लिए कार्ड आया है कि जो भी चीज़ जीवन में होता है, जितना भी पीड़ा से हम गुजरते हैं, वो सब हमारे लिए एक सीख, एक सिखाने के लिए सब कुछ होता है, एक सीख की तरह होता है। तो पीड़ा से गुजर कर ही महानतम आत्माएं अधिक उन्नत होती हैं। उन्नति में अगर जीवन में आपको उन्नति चाहिए तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी ही पड़ेंगी। अगर आपके जीवन में अगर पीड़ा नहीं है तो आप समझ जाइएगा कि आपका लक्ष्य ज़्यादा बड़ा नहीं है या फिर आपको ज़्यादा कुछ किस्मत में लिखा नहीं है, ठीक है। तो संतुलन, तो इस समय आपको एक संतुलन बनाने की आवश्यकता है। कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है जिसकी वजह से आप बहुत परेशान हैं, कोई इतना कोई ऐसा दुख है आपके जीवन में या फिर कुछ भी खुशी नहीं है, बैलेंस नहीं है जीवन में, चाहे वो आपकी पर्सनल लाइफ हो, चाहे वो आपका करियर हो। तो ऐसा संदेश आपके लिए कि आपको एक बैलेंस बनाने की ज़रूरत है, और वो बैलेंस कैसे आएगा? सांसों का अभ्यास कीजिए, प्राणायाम कीजिए, एक संतुलन जो आपकी आप महसूस करेंगे खुद के अंदर, वो आपको महसूस करना है, वो सारी ऊर्जा एक पॉजिटिव ऊर्जा में अपने आप को ले आना है आपको। आप अब तक जीवन में बहुत ही नकारात्मक सोच के साथ, बहुत ही नकारात्मक एनर्जी के साथ आप आगे बढ़ रहे थे, लेकिन अभी आपको अगर जीवन में खुश रहना है, सफल होना है, तो वो सारी एनर्जी आपको निकाल के एक पॉजिटिव एनर्जी में उन सब चीज़ों को बदलना पड़ेगा। उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको प्राणायाम करना होगा, योगा करना होगा, अभ्यास करना होगा। इससे आपका मन शांत होगा। जब आपका मन शांत होगा, आप फालतू की चीज़ों को ध्यान नहीं जाएगा, आप फालतू की चीज़ें सोचेंगे नहीं, उलझने नहीं होंगी। तो अपने माइंड को क्लियर रखना है कि हाँ सब कुछ ठीक है, जो भी हो रहा है वो ईश्वर की मर्ज़ी से हो रहा है, और ईश्वर की मर्ज़ी से जब भी कुछ होता है तो वो अच्छे के लिए ही होता है। ये सारी चीज़ें आपको अपने दिमाग में डालनी है। आप बहुत ज़्यादा नकारात्मक एनर्जी में हैं, ठीक है। आप अद्वितीय हो, आपका सफ़र अनोखा है, किसी और से स्वयं की तुलना मत कीजिए। तो जो भी कुछ आपने जीवन में अब तक किया है, हो सकता है आप बहुत निराश हो अपने जीवन से, अपने जीवन की जो भी चीज़ें अब तक आपने प्राप्त की हैं या फिर जो भी कुछ आपके पास नहीं है उसको लेके आप अपने आप को दोष देते हैं, अपनी तुलना दूसरों से करते हैं, इससे आप और दुखी होते हैं। तो स्वयं आपके लिए ये कार्ड है कि आप अद्वितीय हो, आपका सफ़र अनोखा है। ये मत सोचिए कि आपके आप में कुछ कमी रह गई, आपने कोई काम नहीं किया, या फिर आपकी गलती है, मैंने ये नहीं किया, मैंने वो नहीं किया। जैसी पोजीशन आपकी थी, जैसा कुछ आपने लाइफ में देखा, फेस किया, वो अलग है, ठीक है। अपनी तुलना आप मत कीजिए। आपने भी बहुत कष्ट जीवन में देखा है, स्वयं से तुलना करके उसे दूसरे से तुलना करके अपने आप को दुखी मत कीजिए। उदी की ताकत, मेरे द्वारा दी गई उदी आपकी सभी भावनिक तथा शारीरिक तो समझ सकते हैं कि ईश्वर की प्रार्थना कीजिए, ईश्वर पर विश्वास कीजिए और साईं बाबा की प्रार्थना कीजिए, ठीक है। साईं बाबा की प्रार्थना जब आप करेंगे, उनकी पूजा जब आप करेंगे तो उनमें बहुत शक्ति है, ठीक है। विश्वास की बात है, ऐसा नहीं है कि आप जो जिन देवी देवताओं की, जिन शक्ति की भी पूजा करते हैं वो ऐसा नहीं है, ठीक है। तो अगर ये कार्ड आपके लिए है तो कुछ ना कुछ बात होगी, तभी ये कार्ड आपके लिए आया है, ठीक है। लाइव रीडिंग नहीं हो रही थी, लेकिन आपको मैंने स्टार्टिंग में बताया कि लाइव रीडिंग क्यों नहीं हो रही है, ठीक है। एक कार्ड और है आपके लिए, धुनी। आपकी चिंताएं, डर, गुस्सा, दर्द और ईर्ष्या, आपकी सभी बीमारी बाबा की धुनी में जला दीजिए। तो कहीं ना कहीं आपके जो कार्ड्स थे ना, दिखा रहे थे कि आपको विश्वास करना चाहिए साईं बाबा के। अगर आप साईं बाबा के भक्त हैं बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तो साईं बाबा पे विश्वास करके देखिए, उनकी पूजा कीजिए, उनकी प्रार्थना कीजिए, देखिएगा साईं बाबा से आप जो मांगते हैं वो आपको ज़रूर मिलेगा, ठीक है। और अपनी जितनी भी दुख दर्द, जितनी भी चिंताएं हैं वो सब बाबा की धुनी में जला दीजिए, आज से ही जला दीजिए। नया साल शुरू हुआ है, आपके साल का यही लक्ष्य है कि आपको अब परेशान नहीं रहना है, जो भी चिंताएं हैं वो सब आपको हटानी है अपने जीवन से। तो ज़्यादा परेशान रहने की ज़रूरत नहीं है, समय के साथ सब कुछ ठीक हो जाता है और जो भी होता है ईश्वर की मर्ज़ी से होता है। जब ईश्वर की मर्ज़ी से कोई चीज़ हो रही है तो फिर उसके लिए दुख क्यों? आप ईश्वर को मानते हैं, जिस शक्ति की भी आप पूजा करते हैं, आपको ये सोचना चाहिए कि आपके जीवन में जो भी चीज़ें हो रही हैं जब उन्हीं की वजह से हो रही हैं, तो फिर दुखी रहने का मतलब ही क्या। सुख भी देंगे वही देंगे, दुख भी देंगे वही देंगे। तो दोनों ही स्थिति में जो भी कुछ होगा उन्हीं के द्वारा ही होगा। सब कुछ उन पे छोड़ दीजिए, बस जो अभी है, जो अभी समय है, जो आपका कर्म है वो करते रहिए, अपना कर्म कीजिए, उसमें सफलता मिल रही है नहीं मिल रही है ईश्वर की मर्जी, उसमें कोई कमी मत छोड़िए। अपने कर्म में कोई कमी मत छोड़िए, अपने काम में कोई कमी मत छोड़िए, अपनी पढ़ाई में कोई कमी मत छोड़िए। आप कोई नौकरी करते हैं तो उसमें कोई कमी मत छोड़िए, अपनी तरफ से आप कोई कमी मत छोड़िए। उसके बाद अगर आपको सफलता नहीं भी मिल रही है तो वो ईश्वर के ऊपर है कि वो उनकी मर्जी है, वो आपको सफल बनाए ना बनाए, ठीक है। आपने अपना कर्म किया तो वही चीज़ है कि कर्म करता तू जा, फल की इच्छा न कर। तो ये चीज़ें आपको अपने दिमाग में रखनी है और पूरे साल इसी सोच के साथ जीवन में आगे बढ़ना है। नकारात्मक एनर्जी में बिल्कुल नहीं रहना है, यानी कि नकारात्मक सोचना ही नहीं है आपको। बहुत सारे लोग बस उल्टा ही सोचते रहते हैं कि अभी तक कुछ नहीं हुआ तो अब क्या हो जाएगा, ठीक है, ये साल भी वैसे ही जाएगा। ये सब नेगेटिव एनर्जी को अपने जीवन में बुलाने का कोई उचित नहीं है कि आप स्वयं ऐसी एनर्जी को अपने लाइफ में इनवाइट करें कि अब तक कुछ नहीं हुआ, अब भी कुछ नहीं होगा, वो साल भी ऐसा था, ये साल भी वैसा था, ऐसा कुछ नहीं। आप कहिए कि ये साल मेरे जीवन का सबसे खूबसूरत साल होगा, सबसे अच्छा साल होगा और इस साल मुझे वो सब कुछ मिलेगा जो मैं जीवन से चाहता हूँ या चाहती हूँ, ठीक है। तो ये आपकी बहुत ही अच्छी सी रीडिंग मुझे यहाँ देखने को मिली थी कि हाँ, जीवन में अब तक आपने बहुत खुशी तो नहीं देखी है, लेकिन आने वाला साल आपका बहुत अच्छा है। उम्मीद करते हैं कि आपको आपकी रीडिंग पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट में ओम साई राम लिख के ज़रूर जाइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। तो चलिए देखते हैं जिन लोगों ने भी ये प्यारा सा फूल चुना था अपने लिए, पीला रंग का फूल जो बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी के साथ दिखता है, ठीक है। आपके लिए जो कार्ड्स थे वो कहीं ना कहीं जैसे दिख रहे थे कि जीवन में आप जो कुछ अपने दिमाग में भर रहे हैं कि ये काम वो काम, छोटे मोटे चीज़ों पे आप ध्यान दे रहे हैं, वो सारा जीवन का लक्ष्य नहीं है। आपके जीवन का लक्ष्य बहुत बड़ा है। हो सकता है कि अभी आपको सफलता नहीं मिली है लाइफ में, हो सकता है कि आपको अभी तक कुछ भी ऐसा ना मिला हो जैसे आपको लगे कि हाँ मेरा लक्ष्य बहुत बड़ा है, लेकिन यहाँ दिख रहा है कि आप थोड़ा सा हर चीज़ को, जैसे आपने कोई काम किया उसमें आपको सफलता नहीं मिली तो आपने छोड़ दिया, ऐसा वाला आपका एक नेचर बन गया है। आपके लिए बहुत ही प्यारे कार्ड्स आए हैं जो थोड़ा सा आपको सिखा भी रहे हैं और थोड़ा सा आपको डांट भी रहे हैं, साथ में आपको समझा भी रहे हैं। कृपा, अपने आत्मा के स्तर पर चुनी हुई जीवन योजनाओं को ईश्वरीय कृपा समझें और स्वीकार कीजिए। तो जीवन में जो भी आपको कुछ मिला है ना, वो आपके कर्मों का ही फल आपको मिला है। आपने या तो बहुत दिमाग में सोच लिया आपको ये चाहिए वो चाहिए, आपको मिला नहीं, लेकिन आपने ये नहीं सोचा कि आपने उस चीज़ को पाने के लिए कुछ किया नहीं किया। तो वही सारी चीज़ें हैं कि जीवन में जो भी कुछ मिला है उसका धन्यवाद कीजिए और जो भी कुछ आप चाहते हैं उसको पाने के लिए कर्म कीजिए, ठीक है। भरोसा, धैर्य रखिए, धीरज धरिए, आपके पास उत्तर ना हो तब भी इंतज़ार कीजिए और भरोसा रखिए। आपके अंदर धैर्य की कमी है, कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि आपको जब भी किसी चीज़ में देर होती है तो आपको बहुत ज़्यादा असंतोष हो जाता है, बहुत ज़्यादा आप नेगेटिव चले जाते हैं, आपको लगता है ये काम नहीं होने वाला, आप कुछ नहीं होने वाला। ये सोच को बाहर रखना है और आपको भरोसा रखना है अपने काम के ऊपर, ईश्वर पर भरोसा रखना है। जैसे कहते हैं ना, श्रद्धा शबरी, श्रद्धा भी होनी चाहिए और सब्र भी होना चाहिए। अगर आपने कोई लक्ष्य निर्धारित किया है, आपने उसमें कर्म किया है, आपने उस काम को बहुत अच्छे से किया है, तो उसमें आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। लेकिन उसमें दो चीज़ ज़रूर होनी चाहिए, एक श्रद्धा होनी चाहिए, दूसरा सब्र होना चाहिए, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान में रखिए और इस साल में जो भी काम आप करना चाहते हैं उसको करिए। अपने वचन, जो भी अगर आपने कहीं किसी को वचन दिया, ये कार्ड आपके लिए आया है तो हो सकता है कि ऐसा कुछ होगा जिसकी वजह से आपको भी लग रहा होगा कुछ चीज़ें हैं जो होते होते रुक जाती हैं, या फिर कुछ अच्छा हो रहा होता है अचानक से वो चीज़ गलत हो जाती है, या फिर सफल हो रहे होते हैं अचानक से आपके जीवन में जब हम लोग अक्सर टावर देखते हैं ना, टावर मूवमेंट, वो हो जाता है। तो देखिए ऐसा क्यों हो रहा है, जिस भी चीज़ में परेशानी आ रही है उसको देखिए कि इसमें परेशानी आ रही है तो क्या मैंने इससे जुड़ी कोई चीज़ कहीं किसी से कोई वादा किया, कोई वचन किया, या फिर कहीं कोई मन्नत मानी जो मैंने पूरी नहीं की। एग्ज़ाम्पल के लिए अगर हम कह दें कि मान लीजिए कि अक्सर हम कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं, फिर हम कहते हैं कि अगर ये मेरा बिज़नेस चल गया तो फिर मैं यहाँ पे दर्शन करने जाऊँगा या जाऊँगी, या फिर मैं इतने लोगों को दान करूँगा, ये सारा हम वचन कर लेते हैं। उसके बाद वो बिज़नेस चल जाता है, फिर अचानक से हम भूल जाते हैं उन सारी चीज़ों को और फिर अचानक से वो बिज़नेस बैठ जाता है, रुक जाता है, या फिर जितनी वहाँ से आपको धन की प्राप्ति हो रही होती है वो नहीं होती है, वो काम रुक जाता है आपका। तो फिर ध्यान दीजिए, वही चीज़ मैंने एग्जाम्पल के तौर पे, उदाहरण के तौर पे ये कहा कि अगर ऐसे ही कोई भी चीज़ आपके जीवन में अच्छी जा रही थी, अचानक से रुक गई है, तो देखिए क्या उससे जुड़ी हुई कहीं पे आपने कोई बात कही थी, आपने पूरी नहीं की, तो उस पर ध्यान दीजिएगा। यही है उसका। बहुत सारे लोग कमेंट करके पूछते हैं कि मैम हमें तो याद ही नहीं है, तो जब याद ही नहीं है तो फिर उस चीज़ को छोड़ दीजिए, क्योंकि ईश्वर माफ़ कर देंगे आपको। लेकिन अगर आपको याद है तो उस काम को ज़रूर पूरा कीजिए। तो वचन कभी आपका खाली नहीं जाना चाहिए। जीवन उद्देश्य, धरती की रखवाली करना तथा प्रकाश कार्य सेवक बनना, यही आपके जीवन का उद्देश्य है। तो जीवन का उद्देश्य तो बहुत बड़ा है आपका, लेकिन आप छोटी मोटी उलझनों में फंसे रहते हैं। कर्म, कर्म कार्य कारण भाव है, सज़ा नहीं। तो जो भी कर्म का फल मिलता है वो आपके कर्म का फल है, उसे सज़ा बिल्कुल मत समझिए, क्योंकि आपने खुद ही उसे इनवाइट किया है। तो जो चीज़ें आपने खुद मांगी हैं वो चीज़ आपको मिली है, और उसके बाद अगर आप कह रहे हैं कि ये गलत है या फिर हमें कुछ मिला नहीं, जीवन में ये हुआ वो हुआ, सब कुछ आपके कर्मों का ही फल है। कभी भी ऐसा नहीं हुआ है कि आपके, आपने अच्छे कर्म किए हों और आपको फल, देखिए ऐसा भी होता है कभी कभार, बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा भी होता है कि जीवन उन्होंने अच्छा किया होता है। तो इसके बारे में भी हमने बहुत बार वीडियो बना चुका है, कई बार मैंने वीडियो बनाया है इसमें, और बहुत बार मैंने बताया भी है कि ये ऐसा क्यों होता है। अक्सर पास्ट लाइफ कनेक्शन होता है, अक्सर ये भी होता है कि जो हमारे अपने होते हैं वो, तो बहुत सारी बातें हैं इसमें। अभी यहाँ पे हम उस पर डिस्कस करेंगे तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, जो कि टॉपिक भी नहीं है। तो कभी कभार ऐसा होता भी है कि हम जीवन भर अच्छे काम करते हैं लेकिन हमें उसका फल नहीं मिलता, या तो हम गलत डायरेक्शन में कर रहे होते हैं, या तो पास्ट लाइफ कनेक्शन होता है जो कि हमें इस लाइफ में भी देखने को मिलता है। तो ज़रा उस पर ध्यान नहीं देते हैं। वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ कमेंट में ओम साई राम लिख के ज़रूर जाइएगा। और हैप्पी न्यू ईयर, बहुत अच्छा हो ये साल आपके लिए, सारी सारी खुशियाँ आपको मिले, जो भी कुछ आप चाहते हैं जीवन से वो ये साल आपको देके जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब, जो कि हम बार बार कहते हैं, मेरा एक नया चैनल है उसको भी सब्सक्राइब कीजिएगा। बाय।